हेलो दोस्तों, नमस्कार। Ank coaching classes में आपका स्वागत है। आज हम छायावाद की विशेषता, कवि और उनके रचनाओं के बारे में अध्ययन करेंगे। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, mp bord में पूछने वाला एक सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है छायावाद की विशेषताएं, जो पूरे पांच नंबर में आता है। तो आज हम इसे अध्ययन करेंगे। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, छायावाद है जो वो 1918 से, यानी इसका समय काल है 1918 से 1936 तक इसका समय काल माना गया है। ये भी विकल्प में आता है कि छायावाद का समय काल कब से कब तक है, तो इसका समय काल है 1918 से 1936 तक। दोस्तों, इसका पहला विशेषता है व्यक्तिवाद की प्रधानता। आपको चार विशेषताएं लिखना होता है और उसके साथ में कवि और उनकी रचनाएं लिखना होता है। तो चलिए, पहला इसका कब विशेषताएं हैं व्यक्तिवाद की प्रधानता। तो इसमें आप लिखेंगे छायावाद में व्यक्तिगत भावनाओं की प्रधानता है। आपको इतना लिखना पड़ेगा। पहले आप इसको हेडिंग डालेंगे, टॉपिक में लिखेंगे व्यक्तिवाद की प्रधानता, फिर उसमें लिखेंगे छायावाद में व्यक्तिगत भावनाओं की प्रधानता होती है। ये पहली विशेषता हुआ। दोस्तों, दूसरी विशेषता है, दूसरी विशेषता है प्राकृतिक का मानवीकरण। तो इसमें हम लिखेंगे प्राकृतिक पर मानव व्यक्तित्व का आरोप छायावाद की एक प्रमुख विशेषता है। दोस्तों, हम दूसरा नंबर हेडिंग डालेंगे प्रकृति का मानवीकरण और फिर इसमें लिखेंगे प्राकृतिक पर मानव व्यक्तित्व का आरोप छायावाद की एक प्रमुख विशेषता है। ये दूसरी नंबर विशेषता, विशेषता हो गई। तीसरी नंबर विशेषता है वेदना और करुणा का काव्य। दोस्तों, इसका जो तीसरा नंबर विशेषता है वो है वेद, वेदना और करुणा का काव्य। इसमें हम हेडिंग डाल के लिखेंगे छायावादी कवि ने समाज में व्याप्त करुणा और वेदना को देखकर रचनाएं की है। यानी इसमें जो कवि हैं तो समाज में जो व्याप्त करुणा और वेदना है उसको देखकर अपनी रचनाएं की हैं। तो इसमें हम लिखेंगे तीसरे नंबर में। दोस्तों, चौथा नंबर हम इसका टॉपिक लिखेंगे। चौथा नंबर विशेषता होगा नारी के प्रति नवीन भावना। नारी के प्रति नवीन भावना, इसमें लिखेंगे फिर हेडिंग डाल के छायावाद में श्रृंगार और सौंदर्य का लिखेंगे। इसमें छायावाद में श्रृंगार और सौंदर्य का संबंध मुख्यतः नारी से है। यानी कि चौथे नंबर में हेडिंग डाल के लिखेंगे नारी के प्रति नवीन भावना। फिर इसमें लिखेंगे छायावाद में श्रृंगार और सौंदर्य का संबंध मुख्यतः नारी से है। ये दोस्तों चौथा नंबर था। यानी इसमें हमें चार विशेषताएं लिखना था और चार विशेषताएं हमने पूर्ण कर ली है। इसके बाद हमें इसमें रचनाएं भी लिखना होता है। ये क्वेश्चन पूरे पांच मार्क्स में आता है, फाइव मार्क्स यानी पांच नंबर में आता है। चलिए तो इसके कवि और रचनाओं का अध्ययन करते हैं।
दोस्तों, इनके कवि और रचनाएं तो पहले नंबर में है जयशंकर प्रसाद। इन्होंने छायावाद की रचना की थी, तो इनके रचनाओं का नाम है कामायनी, लहर, आंसू। ये जयशंकर प्रसाद जी का रचना हुआ। और दूसरा दूसरे कवि हैं महादेवी वर्मा। इनके रचनाएं हैं निहार, नीरजा और रश्मि। महादेवी वर्मा जी के रचना है निहार, नीरजा, रश्मि। ये आपको लिखना होगा। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में बताइए और साथ ही वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।